आज हम बात करेंगे कि किस तरह से हम क्रुएल्टी को प्रूव कर सकते हैं और किस तरह से ये एक सॉलिड आधार बन सकता है divorce case का। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक बटन दबाना ना भूलें और अगर आप लॉ रिलेटेड कोई जानकारी पाना चाहते हैं तो कमेंट कर कर आप उसे कंसर्न कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की ओर। हिंदू विवाह अधिनियम 155 की धारा 13 में कुछ आधार दिए गए हैं। इन आधारों में से एक है क्रुएल्टी और ये एक बहुत ही सॉलिड आधार माना गया है, यानी क्रूरता। क्रुएल्टी क्या है, कौन सी भी क्रुएल्टी किस किस कैटेगरी में आती है, ये सारा विवरण और वर्णन आज आपको बताया जाएगा। 1976 हिंदू विवाह अधिनियम, इसमें संशोधन करके क्रूरता को भी जोड़ा गया था। पहले शारीरिक प्रताड़ना को ही तलाक का आधार माना जाता था, लेकिन अभी मानसिक प्रताड़ना को भी आधार माना जाता है। यानी कि संशोधन के बाद अब मानसिक प्रताड़ना के आधार पर भी पति पत्नी तलाक ले सकते हैं। दास्ताने वर्सेस दास्ताने आर्टिकल में कहा गया कि किसी महिला पर मानसिक अत्याचार हुआ है या नहीं हुआ है, ये क्लियर होगा जब वह सामाजिक तौर पर अगर उसे प्रताड़ना दी गई हो या फिर मानसिक तौर पर, या उसे गाली गलौज किया गया हो, या फिर उससे जो परवरिश हुई है किस तरह से हुई है उसके आधार पर कोई बातें कही गई हों, ये सारी मानसिक प्रताड़ना में आती हैं। कोर्ट इस आधार को भी देखती है कि अब पति पत्नी साथ रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं, या अगर उनको साथ रखा गया तो उनको मानसिक अशांति या वेदना या पीड़ा मिलती है या नहीं मिलती है, यानी कि अगर वो साथ रहे तो मानसिक प्रताड़ना का उनको सामना करना पड़ेगा। कई बार होता क्या है कि घर पे सिर्फ धमकियां दी जाती हैं, लेकिन वो धमकी कब असलियत में बदल जाएगी ये कुछ कहा नहीं जा सकता। कई बार ऐसे रिश्ते दिखते हैं जो बाहर से बहुत ही अच्छे होते हैं, लेकिन अगर उनके अंदर झांका जाए तो वो बहुत ही आंतरिक रूप से दुखद होते हैं। दास्ताने वर्सेस दास्ताने, इसमें वह धमकी देती थी कि उसे प्रताड़ित करती थी, लगातार उस व्यक्ति को वो प्रताड़ित करती थी। ऐसा ही नहीं है कि आदमी मानसिक प्रताड़ना देती है, कई बार औरतें भी मानसिक प्रताड़ना देती हैं। तो ये जो लॉ है वो इक्वल है दोनों के लिए ही, आदमी के लिए भी और औरत के लिए भी, क्योंकि मानसिक प्रताड़ना दोनों द्वारा दी जा सकती है और मानसिक प्रताड़ित दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो जब वो मानसिक प्रताड़ना देती थी तो फैसला हुआ कि यह मानसिक क्रूरता है और इस आधार पर भी तलाक लिया जा सकता है। आर्टिकल 1980 कि एक व्यक्ति जब दूसरे को काफ़ी पीड़ा देता है और अगर वो दूसरा आदमी, पत्नी परेशान है किसी चीज़ से और उसको कोई परवाह नहीं होती और उसको वो और भी परेशान करता है पति अगर उसको, तो ये भी मानसिक प्रताड़ना में ही आता है।
क्रुएल्टी का आधार बहुत सी चीज़ें होती हैं, यानी कि मानसिक प्रताड़ना बहुत ही तरह की हो सकती है। इसमें अगर व्यक्ति अपना इतिहास के बारे में कुछ छुपाता है, किसी से कोई ऐसी बात है, पति या पत्नी इसमें से कोई भी हो सकता है जो उसे बता देनी चाहिए, लेकिन वो फिर भी छुपाता है, कुछ गलत बात है, और दूसरे के चरित्र पर उंगली उठाता है, यानी कि उसके चरित्र के बारे में भला बुरा कहता है, पुलिस में झूठी रिपोर्ट लिखवाता है, तो ये सभी जो है वो मानसिक क्रूरता में आते हैं, जिससे कि मानसिक अशांति का सामना एक व्यक्ति को करना पड़ता है। मानसिक और शारीरिक दोनों तरह से ही अगर दूसरे व्यक्ति को परेशान किया जाता है तो ये क्रुएल्टी में आता है और ये तलाक का एक मुख्य आधार माना गया है। इन्हें तलाक का आधार बनाया जा सकता है। इन शॉर्ट, जिसमें दूसरे पक्ष को अशांति महसूस हो या फिजिकली तौर पर वो दर्द महसूस करता हो, तो इसे बहुत ही मुद्दे के तौर पर आधार बनाया जा सकता है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में क्रुएल्टी की कोई विशेष डेफिनेशन नहीं दी गई है। बस ये कहा गया है कि क्रुएल्टी के आधार पर तलाक लिया जा सकता है। क्रुएल्टी मतलब आपको अगर कोई मानसिक तौर पर परेशान करता है या शारीरिक तौर पर परेशान करता है या कोई ऐसी भाषा इस्तेमाल करता है जिससे आप डिप्रेस्ड हो जाते हैं, काफ़ी मानसिक तनाव आपको महसूस होता है, शारीरिक तनाव आपको महसूस होता है, यानी कि शारीरिक तौर पर भी आप दुखी रहते हैं, मानसिक तौर पर भी आप दुखी रहते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन सकता है, एक बेस बन सकता है आपके डाइवोर्स का। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप इसको आधार बनाकर भी तलाक की याचिका दायर कर सकते हैं और आपका तलाक इस बेस पर भी हो सकता है। तो अगर आप ऐसा फेस कर रहे हैं और आपको लगता है कि मैं किस तरह से उसको प्रूव करूंगा, तो प्रूव करने के तरीके मैंने आपको बता दिए हैं कि अगर आपके पास फॉल्स रिपोर्ट की कॉपी है, आपके पास ऐसा हो रहा है कि उसकी वजह से आप डिप्रेशन में चले गए हैं, आपको काफ़ी मानहानि का आ, सेम महसूस कर रहे हैं, तो आप इसको आधार बनाकर तलाक की याचिका दायर कर सकते हैं।